आत्मन सब के लिए शुब कामना ही कीजिए सुखे है सब मत सुमत सद भावना से सीचिए सुखे है सब मत सब के लिए शुब कामना ही कीजिए आत्मन सब के लिए शुब कामना ही कीजिए ओम शंति, ओम शंति अज की ज्याना मुर्ली की तारीख है दो ग्यारा दस और आज की ग्यान मुरली का हेडिंग है मीठे मीठे बाप दादा कहते हैं मीठे बच्चे तुम इस रूहानी युनिवर्सिटी के स्टुडन्टू तुम्हारा काम है सारी युनिवर्स को बाप का मैसेज देना विश्व विद्ध्या लेके विद्ध्यार थी वाह क्या तो आज मीठे मीठे बाप दादा ने हम बच्चों को नशा चड़ाया और फिर बाबा कहते हैं सारे विश्व को हमें यह संदेश भी बाप का देना है आज का प्रश्ण है अभी तुम बच्चे कौनसा ढिंडोरा पीटते और कौनसी बात समझाते हो उत्तर है तुम ढिंडोरा पीटते हो कि यह नई दैवी राजधानी फिर से स्थापन हो रही है अनेक धर्मों का अब विनाश होना है तुम सब को समझाते हो कि सब बेफिकर रहो क्यों? क्योंकि यह इंटरनेशनल रोला है लड़ाई जरूर लगनी है और इसके बाद दैवी राजधानी आएगी क्योंकि स्वयम परमपिता परमात्मा शिव बाबा ब्रह्मा बाबा के द्वारा नई दैवी राजधानी की स्थापना जो कर रहे हैं धारना के लिए मुख्य सार है नमबर एक अपनी स्थिती ऐसी अचल और निर्भय बनानी है जो अंतिम विनाश की सीन को देख सके क्योंकि विनाश के नजारे तो बड़े भारी भयानक होते हैं तो मेहनत करनी हैं कौन सी स्थिती बनाने की देही अभिमानी बनने की नमबर दो नई राजधानी में उच पद पाने के लिए क्या करना होगा मीठे मीठे बाबा कहते हैं परमसिक्षक कहते हैं कि पढ़ाई पर पूरा पूरा ध्यान देना है पासोकर विजय माला का दाना बनना है आज का वर्दान है मस्तक द्वारा संतुष्ट ताके चमक की छलक दिखाने वाले साक्षातकार मूर्त भव जो सदा संतुष्ट रहते हैं अब हमें बहुत ये अच्छी बात बताई जा रही है जो हमारी रोज की दिन चर्या में होने वाले छोटे बड़े हमारी इच्छाओं के द्वारा कर्म जो करते हैं उसमें जिस बात की आवश्यक्ता है जो हमें खुशी में रख सकती है उस पर हमें मीठे मीठे बाबा बता रहे हैं जो सदा संतुष्ट रहते हैं उनके मस्तक से संतुष्टता की जलक सदा चमकती रहती है उन्हें कोई भी उदास आत्मा यदि देख भी लेती है तो वह भी उनको देख कर खुश हो जाती है उसकी उदासी मिठ जाती है जिनके पास संतुष्टता की खुशी का खजाना है उनके पीछे स्वतही सब आकर्शित होते हैं उनका खुशी का चहरा चैतन्य बोर्ड बन जाता है अर्थात उनके द्वारा खुशी कैसे प्राप्त हो वो पढ़ने को मिलता है, सीखने को मिलता है जो अनेक आत्माओं को बनाने वाले को बनाने वाले का परिचे देता है तो ऐसी संतुष्ट रहने और सर्व को संतुष्ट करने वाली संतुष्ट मनिया बनो जिससे अनेकों को सक्षातकार हो आज का स्लोगन है चोट लगाने वाले का काम है चोट लगाना हरे एक अपना काम करता रहता है तो वो अपना काम करता रहे परन्तु हमें क्या करना है क्या चोट लगाई तो चोट खा करके दुखी हो जाना है नहीं, मीठे बाबा कहते हैं चोट लगाने वाले का काम है चोट लगाना और आपका काम है अपने को बचा लेना तो सुना बाबा ने क्या कहा इसी लिए चोट कोई लगावे तो दुखी नहीं होना परंतु हमेश्व स्वयम को बचाने की उसी समय पूरी-पूरी कोशिश करके और बचा लेना है अच्छा ओम शान्ति ओम शान्ति आने दीजिए इस ग्याद के उजियार में दीवार ना आने दीजिए दीवार ना आने दीजिए आत्मन सब के लिए शुब काम नहीं इजिए आत्मन सब के लिए